नमस्कार, Apani Jodi की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे alimony के बारे में। alimony का मतलब होता है गुजारा भत्ता, जो तलाक के बाद पति को अपनी पत्नी को देना होता है। alimony का उद्देश्य जीवन साथी को सजा देना नहीं होता है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का मानना है। लेकिन गुजारा भत्ता मांगना है तो बढ़ा चढ़ाकर बिल्कुल भी डिमांड नहीं करनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने तलाक के मामले में एक केस में टिप्पणी करते हुए कहा है कि गुजारा भत्ता या भरण भरण पोषण दिलवाने का उद्देश्य किसी एक पक्ष को सजा देना बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि तलाक जैसी अनवांटेड सिचुएशन से जो पत्नी के सामने नए हालात खड़े होते हैं जब उनमें सहायता देना होता है। ये टिप्पणी ये टिप्पणी सुप्रीम कोर्ट ने एक केस में की है। सुप्रीम कोर्ट ने आ, कहा है कि भरण पोषण यानी मेंटेनेंस के लिए दी जाने वाली राशि उचित उचित और यथार्थवादी होनी चाहिए और दोनों में से किसी को भी चरम सीमा से बचना चाहिए। यानी पत्नी को दिए जाने वाले मेंटेनेंस में ना तो इतना ज़्यादा डिमांड की जानी चाहिए सामने वाले व्यक्ति के लिए उसकी दानदारी और असहनीय हो जाए, और ना ही इतनी कम होनी चाहिए कि वो पति पत्नी को दरिद्रता की तरफ ले जाए। कोर्ट ने एक और महत्वपूर्ण टिप्पणी की है। कोर्ट ने कहा है कि आजकल देखने में आया है कि पत्नी की ओर से उसकी ज़रूरतों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है, जो बिल्कुल भी गलत है, जबकि पति भी अपनी वास्तविक कमाई, अपनी एग्जैक्ट जो इनकम होती है, उसको छिपाने में कभी भी पीछे नहीं रहते हैं। कोर्ट ने यह भी कहा है कि मेंटेनेंस डिसाइड करते वक्त कोर्ट को बहुत कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि कोर्ट को ये देखना चाहिए कि जो कपल तलाक ले रहे हैं उनका स्टेटस क्या है, तलाक के बाद पत्नी और उसके ऊपर आश्रित यानी उनके उसके बच्चे, उनकी आवश्यकता क्या है, क्या मेंटेनेंस मांगने वाली जो स्त्री है वो शिक्षित और पेशेवर रूप से योग्य है या नहीं, क्या आवेदन यानी मेंटेनेंस मांगने वाले के पास आय का कोई और साधन भी है या नहीं, यदि उसकी अन्य और कोई इनकम है तो क्या वो उतनी है कि वो सेम स्टेटस मेंटेन कर सके कि वह तलाक से पहले अपने वैवाहिक घर में मेंटेन कर रही थी, मतलब तलाक से पहले अपने घर में वो जिस तरह का स्टेटस मेंटेन कर रही थी, क्या उसी तरह का स्टे, स्टेटस मेंटेन करने की उसकी इनकम है या नहीं, क्या पत्नी ने परिवार, बच्चों और परिवार के बुजुर्गों की देखभाल के लिए अपने रोजगार के जो भी उसके इनकम थी, क्या उनको उसने यूज़ कर लिया है। अगर पत्नी गैर कामकाजी है, मतलब वो हाउसवाइफ है, तो मुकदमा लड़ने में उसका कितना खर्च हुआ है। कोर्ट ने ये भी कहा है कि हालांकि डीवी एक्ट और सीआरपीसी के सेक्शन 125 दोनों के तहत ही रख रखाव मांगने में किसी तरह की रोक नहीं है, मतलब दोनों एक्ट के तहत उसको मेंटेनेंस मिल सकता है, लेकिन पति को प्रत्येक कार्यवाही के तहत रख रखाव का भुगतान करने के लिए निर्देशित करना उचित नहीं है। यानी पहली कार्यवाही के दौरान मेंटेनेंस का भुगतान करने का निर्देश दिए जाने के बाद दूसरी कार्यवाही में मेंटेनेंस की राशि का निर्धारण करते समय सिविल कोर्ट या फैमिली कोर्ट को पहली कार्यवाही के दौरान दिए गए मेंटेनेंस की राशि को ध्यान में रखना होगा और उसी के अनुसार मेंटेनेंस की राशि का निर्धारण करना होगा। कहने का ये मतलब है कि जैसे सी आर पी सी का जो सेक्शन है 125 और जो डीवी एक्ट, इन दोनों के तहत जो मेंटेनेंस होता है, तो जब कोर्ट मेंटेनेंस को डिसाइड करती है तो वो अगर किसी दूसरे केस के तहत भी मेंटेनेंस डिसाइड हुआ होता है तो वो उन सबको भी ध्यान में रख के मेंटेनेंस को डिसाइड करती है। कोर्ट को यह भी कोर्ट ने यह भी माना है कि सभी एक्ट के तहत मेंटेनेंस का दावा करने का अधिकार आवेदन दाखिल करने की तारीख से ही शुरू होता है। मतलब जिस दिन आप पिटीशन को फाइल कर रहे हैं उस दिन से आपको गुजारा भत्ता लेने का अधिकार आपको मिल जाता है। तो अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी से आपको मदद मिली हो और अगर आपको इससे जुड़ी हुई किसी भी और तरह की जानकारी आपको हमसे चाहिए तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर eight one three zero one five zero one two three पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपकी हर तरह से मदद करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।